Hello friends, welcome all of you Quality in Facts. दोस्तों, आज अपनी लेक्चर सीरीज का सातवां लेक्चर लेके आया हूं और इससे पहले की वीडियो में हमने कौटिल्य को शुरू किया था। तो कौटिल्य के आगे के फैक्ट्स को, थॉट्स को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कौटिल्य तक्षशिला विश्वविद्यालय में आचार्य या प्रोफेसर था और कौटिल्य ने विजय की आकांक्षा रखने वाले राजा को विजिगीषु कहा। और जितने भी थॉट्स कौटिल्य ने दिए हैं राजा के संबंध में अर्थशास्त्र के अंदर, वो सारे के सारे विजिगीषु के इर्द गिर्द घूमते हैं कि विजिगीषु जो राजा है, विजिगीषु का मतलब होता है जो विक्ट्री यानी विजय की आकांक्षा रखता है, ठीक है, उसी के इर्द गिर्द सारे विचार घूमते हैं कि कैसा राजा होना चाहिए, उसके क्या-क्या काम होने चाहिए, उसकी दिनचर्या क्या-क्या होनी चाहिए, ठीक है। कौटिल्य का मंडल सिद्धांत भारतीय राजतंत्र का एक प्रमुख सिद्धांत माना जाता है जो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों व विदेश नीति से जुड़ा हुआ है। तो मंडल सिद्धांत जो है ये एंशियंट इंडियन फॉरेन पॉलिसी के साथ जुड़ा हुआ है। कौटिल्य ने राजा के मंडल को, राज्यों के मंडल को मोटे तौर पर चार श्रेणियों में विभाजित किया है और ये जो चार श्रेणियां हैं इसके अंदर पहला आता है विजिगीषु। विजिगीषु वो राजा है जो विजय की आकांक्षा रखते हैं, जो सेंट्रल पॉइंट में है। उसके बाद आते हैं शत्रु राज्य, शत्रु के बाद आते हैं मध्यम राज्य और मध्यम राज्य के बाद आते हैं उदासीन राज्य, ठीक है। विजिगीषु तो जो सेंट्रल पॉइंट में है और उसका जो शत्रु है वो शत्रु राज्य का वर्ग होगा। मध्यम राज्य वो राज्य होगा जिसकी शक्ति क्या होगी, जिसकी शक्ति बराबर होगी, ठीक है। मध्यम राज्य वो राज्य है जिसकी शक्ति ना तो बहुत ज़्यादा होगी ना ही बहुत कम होगी। मध्यम मतलब मिडल रेंज का जो होगा। और उदासीन राज्य होते हैं न्यूट्रल राज्य। न्यूट्रल राज्य वो राज्य हैं जो कभी भी या तो वो शत्रु के साथ भी मिल सकता है या विजिगीषु के साथ भी मिल सकता है, वो बिल्कुल न्यूट्रल है अपने आप में। कौटिल्य के अनुसार एक मंडल 12 राज्यों से बना होता है। एक जो मंडल होता है वो 12 राज्यों से बना होता है। तो मंडल बेसिकली कैसे बना होता है, सेंट्रल, सेंट्रल में आपका विजिगीषु रहेगा, विजिगीषु के साथ उसके शत्रु, पड़ोस वाले जितने भी देश होते हैं वो शत्रु होते हैं। शत्रु का जो पड़ोस वाला है वो शत्रु का शत्रु होता है, शत्रु का शत्रु, क्योंकि इसका पड़ोस में भी जो देश है वो शत्रु का शत्रु है, इस साइड से भी शत्रु का शत्रु है। लेकिन ये यहाँ पे विजिगीषु है, विजिगीषु के शत्रु के जो बिल्कुल साथ वाला राज्य है वो विजिगीषु का मित्र होगा। इस तरीके से ये एक पूरा का पूरा एक मंडल बनाते हैं, एक घेरा बनाते हैं जिसके अंदर बारह राज्य होते हैं, ठीक है। और जो इधर से इधर से इधर को है ये क्या है, अरिमित्र कहलाता है। इधर वाला जो राज्य है ये अरिमित्र कहलाता है। अरि बोलते हैं शत्रु, शत्रु का मित्र, अरिमित्र। फिर अरि मित्र मित्र, इस तरीके से ये चलता है, ठीक है। इसको हम कभी डिटेल में अगली वीडियो में देखेंगे। तो <clears throat> एक जो मंडल होता है इसमें प्रत्येक राज्य की पांच प्रकृतियां होती है तथा कुछ उप प्रकृतियां होती है जिन्हें अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष एवं दंड के नाम से जाना जाता है। जो एक राज्य होता है, एक राज्य की कितनी होती है, पांच पांच द्रव्य प्रकृतियां होती है और ये होती है अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष और दंड। ये आपने याद रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है। इस बृहद राज्य मंडल, ठीक है, के अंदर बारह राज्य होते हैं और बारह राज्य की, अगर एक राज्य की पांच द्रव्य प्रकृतियां है तो बारह की कितनी होगी, बारह इंटू फाइव, बारह पंजे साठ, साठ द्रव्य प्रकृतियों प्रकृतियों से मिलकर बनता है और कुल मिलाकर इसमें कितनी होती है, बहत्तर प्रकृतियां होती है। कैसे, अब देखिए, एक राज्य की होती है पांच द्रव्य प्रकृतियां, ठीक है, और इसकी उप उप प्रकृति आप एक मान के चलो, ठीक है, और टोटल है बारह राज्य, तो बारह गुणा पांच, ठीक है, is equal to साठ। और साथ में ये बारह राज्य अपने आप में एक एक प्रकृति तो रखते ही है, साठ और बारह हो गए बहत्तर। तो इस तरीके से क्वेश्चन ये एक बार नेट में आ भी चुका है, तो इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है। टोटल जो द्रव्य प्रकृतियां होती है आ, कुल मिलाकर वो होती है बहत्तर। कौटिल्य के अनुसार शक्ति तीन प्रकार की होती है। पावर्स या अथॉरिटी को भी आ, इन्होंने तीन भागों में डिवाइड किया है। पहला है मंत्र शक्ति अर्थात ज्ञान बल। ज्ञान के आधार पर जो शक्ति को आ, इन्होंने बांटा है, जिसे आप कह सकते हैं पावर ऑफ नॉलेज, ठीक है। दूसरा है प्रभु शक्ति अर्थात प्रभुता, जिसे आप सॉवरेंटी बोलते हैं, सॉवरेंटी की शक्ति। इसमें इन्होंने कोष और सेना को भी ले लिया है। और तीसरे टाइप की जो पावर होती है वो होती है उत्साह शक्ति या पराक्रम बल। कौटिल्य के अनुसार सिद्धि भी तीन प्रकार की होती है। पहली होती है मंत्र शक्ति से प्राप्त सिद्धि, जिसको आप कह सकते हैं ऋषि मुनि जो काफ़ी टाइम से तपस्या करते थे मंत्रों के द्वारा जो सिद्धि प्राप्त करते थे। दूसरी होती है प्रभु सिद्धि, ठीक है, प्रभु शक्ति से प्राप्त सिद्धि को इन्होंने प्रभु सिद्धि कहा, यानी जो प्रभु सत्ता के द्वारा आप लोगों के ऊपर अपनी शक्ति स्थापित करते हैं सॉवरेंटी के द्वारा, उसे कहा गया है प्रभु सिद्धि। और तीसरा कहा गया है उत्साह शक्ति से प्राप्त सिद्धि। तो इनके अनुसार, कौटिल्य के अनुसार क्या है, विजिगीषु का जो काम होता है, विजिगीषु का काम होता है, विजिगीषु के दो ही काम होते हैं, शक्ति को प्राप्त करना, शक्ति को इन्होंने तीन भागों में डिवाइड किया था, और सिद्धि को प्राप्त करना जिसको इन्होंने तीन भागों में डिवाइड किया था। तो विजिगीषु के मेनली दो ही फंक्शन होते हैं, ठीक है। तो ये तीन प्रकार की शक्ति और तीन प्रकार की सिद्धि की इन्होंने बात की है। मंडल सिद्धांत के अंतर्गत राजनीति का संचाल, संचालन जिन साधनों के द्वारा किया जाना था उसमें साम दाम दंड भेद चारों आते थे। तो आपने सु, सुना होगा साम दाम दंड भेद, ये चार प्रकार की नीतियों की बात की है कौटिल्य ने। साम, साम का मतलब होता है समझाना, दाम, दाम का मतलब होता है उसको दाम देना या लालच देना। अगर कोई आदमी समझा के मान जाए तो अच्छा है, ना माने तो उसे दाम यानी उसे उपहार देना या फिर उसे लालच देना कि आप मेरी बात मान जाइए, हम आपको मैं आ, इतना लाभ दे सकता हूँ। अगर फिर भी ना माने तो दंड, दंड यानी उसे आ, या तो आर्थिक दंड आप दे सकते हो या उसे आ, सामाजिक बहिष्कार उसका कर सकते हो। कई प्रकार के दंडों की यहाँ पे कौटिल्य ने बात की है। उसके बाद है भेद। भेद का मतलब है उसको भेद देना। जैसे ये तीर है, तीर ने इसकी छाती को भेद दिया, भेद मतलब उसके ऊपर आक्रमण कर देना, और आक्रमण करना इस नीति का लास्ट स्टेज है और ये रेयर केसेस में होना चाहिए अकॉर्डिंग टू कौटिल्य। कौटिल्य ने विजिगीषु को शत्रु के साथ व्यवहार करने के लिए छह उपयोगी साधन सुझाए हैं। जब भी आ, किसी शत्रु के साथ, अभी ऊपर वाला शत्रु के साथ नहीं, ये पड़ोसी राज्यों के साथ था, अब शत्रु के साथ जो व्यवहार करता है एक विजिगीषु या जीत की इच्छा रखने वाला राजा, तो उसको छह प्रकार की कूटनीति, डिप्लोमेसी यूज करनी होगी। पहला क्या करना होगा, शत्रु के साथ संधि करने का पहला प्रयास आप करेंगे। संधि उसके साथ कर जाएँगे कि मान जाइए मेरी बात को, ठीक है, और आप दोनों बैठ के संधि करेंगे। संधि से अगर बात नहीं बनती है तो आप विग्रह करोगे। विग्रह मतलब आप उस अपने शत्रु के कमजोर पॉइंट्स को तलाशने की कोशिश करोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, अगर वो फिर भी नहीं मानता है तो आप अभियान शुरू कर दोगे, उसके खिलाफ युद्ध अभियान शुरू कर दोगे, ठीक है। फोर्थ बताया आसन। आसन का मतलब होता है आप क्या है, जैसे एक आसन पे बैठा होता है एक तेंदुआ, ठीक है, बिल्कुल पीछे दुबक के बैठा होता है और वो क्या है, वेट कर रहा होता है कि कब मैं उसके ऊपर झपटूं। तो आसन का यही मतलब है कि आप पूरी तैयारी करके, युद्ध करने की पूरी तैयारी करके बैठे हुए हैं। उसके बाद होता है संश्रय। संश्रय का मतलब होता है एक कॉन्टेक्स्ट, इसको आप बोल सकते हैं, ठीक है, संश्रय। और जो लास्ट होता है वो होता है द्वैधी भाव। द्वैधी भाव के अंदर क्या होता है कि आप आ, सामने से तो कुछ दिखा रहे हैं, लेकिन आप उसके पीछे क्या है, इस तरीके की प्लानिंग बना रहे हैं। लाइक आप जिस राजा के, जो आपका शत्रु है उसको बता रहे हैं कि मैं आपके फेवर में हूँ, लेकिन आप उसके पीछे ऐसी ऐसी रणनीतियाँ रच रहे हो कि आप उसके ऊपर कभी भी आक्रमण कर सकते हैं। कौटिल्य का मानना था कि युद्ध का प्रयोग केवल अंतिम अस्त्र या साधन के रूप में ही न्याय संगत है। तो कौटिल्य के अनुसार युद्ध है लास्ट ऑप्शन, अगर कोई भी हल ना निकले। कौटिल्य के अनुसार उस राजा पर हमला करना बेहतर अथवा श्रेयस्कर होगा जिसकी प्रजा असंतुष्ट हो, ना कि ऐसे राजा पर जिसकी प्रजा स्वामी भक्त हो। तो कौटिल्य कहते हैं अगर कोई राजा निरंकुश है और अपनी प्रजा को बहुत दुख दे रहा है तो उस राजा के ऊपर आक्रमण कर देना चाहिए। अगर आपने ऐसे राजा के ऊपर आक्रमण किया जिसकी प्रजा स्वामी भक्त हो तो डेफिनेटली आप वहां पे हार जाओगे, क्योंकि प्रजा अपना जी जान तन मन धन लगा के आपको हराने की कोशिश करेगी। राजा प्रजा के साथ दुर्व्यवहार ना करे, उन्हें गरीबी, लालच अथवा असंतोष की स्थिति में ना रखे, क्योंकि ऐसी कार्यवाही उसके लिए आत्मघाती सिद्ध हो सकती है। तो राजा का काम कौटिल्य ने जो बताया वो कल्याणकारी काम बताया कि राजा के कल्याण में ही, सॉरी, प्रजा के कल्याण में ही राजा का कल्याण है, इसलिए प्रजा के साथ वो दुर्व्यवहार ना करे। कौटिल्य ने दूतों को भी तीन भागों में डिवाइड किया है। तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुए हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने रखे हैं, लाइक सिद्धि, पावर, और इन्होंने दूतों को भी तीन भागों में बांटा है जो आपके एम्बेसडर होते हैं। लाइक पहला इन्होंने बोला निसृष्टार्थ। निसृष्टार्थ, अब देखिए इंग्लिश में आप यहाँ पे मत जाइए कि इंग्लिश में ही आएगा, वहाँ पे इंग्लिश में भी ऐसे ही लिखा होगा, निसृष्टार्थ दूत क्या होते हैं, ठीक है, ऐसे ही लिखा होगा। तो आपको हिंदी में इसको देखना है। निसृष्टार्थ, निसृष्टार्थ का मतलब होता है पूर्ण अधिकार प्राप्त दूत, जिस, जिनको राज्य के द्वारा पूर्ण अधिकार दिए जाते हैं, जो कि आ, अपने जो पड़ोसी देश है उनके साथ पूरे अधिकार के साथ डिप्लोमेसी करते हैं। दूसरे होते हैं परिमितार्थ। परिमितार्थ का मतलब होता है राजदूत, जो कि राजा की आज्ञा से आ, दूसरे देशों में गए होते हैं।
और तीसरा होता है शासनहार। शासनहार का मतलब होता है शाही संदेश वाहक, जो राजाओं के संदेशों को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाते थे। कौटिल्य ही भारत का मैकियावेली है, ऐसा कहना है जवाहरलाल नेहरू का। अर्थशास्त्र के अंदर 18 मंत्री व विभागाध्यक्षों का वर्णन किया गया है, जिन्हें कौटिल्य ने अष्टादश तीर्थ तीर्थ कहा है। तो ये भी आपका एक डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कि टोटल कितने प्रकार के मंत्रियों और विभागाध्यक्षों की बात कौटिल्य ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य के अनुसार राजा पर नियंत्रण के साधन। तो राजा निरंकुश नहीं हो सकता, उसके ऊपर कई प्रकार के आ, आ, नियंत्रण होते हैं, जैसे अनुबंधवाद। अनुबंधवाद पहले ही आपको बता चुका हूं कि कॉन्ट्रैक्ट की इन्होंने बात की थी कि आ, व्यक्तियों ने मनु को अपना राजा क्यों चुना, क्योंकि उस टाइम क्या था, मत्स्य न्याय था। मत्स्य न्याय से बचने के लिए लोगों ने राजा को चुना था। तो लोग लोग क्या देते थे, अपनी उपज का एक बटा छः, ठीक है, और व्यापार का एक बटा दस भाग राजा को देता था। बदले में राजा को क्या करना पड़ता था, लोगों की रक्षा। तो ये अनुबंधवाद, अगर ये लोगों की रक्षा नहीं करता था तो राजा को हटाया जा सकता था। दूसरा था धार्मिक नियम और रीति रिवाज। तो धार्मिक नियम और रीति रिवाजों से ऊपर राजा नहीं जा सकता था। मंत्री परिषद और जन नियंत्रण, मंत्री परिषद का भी राजा के ऊपर नियंत्रण रहता था, लोगों का तो नियंत्रण रहता ही था। अर्थशास्त्र में मंत्रियों को अमात्य कहा गया है, जबकि प्रधानमंत्री को महामात्य कहा गया है। तो पिछले कल आपने आ, देखा था प्रतियोगी लाओ, प्रतियोगी लाओ, ठीक है, सी के प्रहलाद का कॉन्सेप्ट। उसके बाद उसको आगे बढ़ाया था एम ई पोर्टर ने, और एम ई पोर्टर ये कहते हैं मैनेजर एक संगठन के अंदर कैसी परिस्थिति में निर्णय कैसे लेता है, इसका अध्ययन किया है M E M E Porter ने, ठीक है, कि एक संगठन के अंदर एक मैनेजर किस प्रकार से डिसीजन लेता है, उसका अध्ययन किया है एम ई पोर्टर ने।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, प्रशासन का पाँच बलों वाला मॉडल यानी five factor model of administration. Direct question आपका बन सकता है यहाँ पे, ये भी दिया है माइकल ई पोर्टर ने। द न्यू सोसाइटी 1950 के अंदर लिखी है पीटर एफ ड्रकर ने। तो पीटर एफ ड्रकर क्योंकि स्पेसिफिकली आपके सिलेबस में लगे हैं, आप देखोगे एमबीओ का जो सिद्धांत है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, तो वो सिद्धांत दिया है आ, पीटर एफ ड्रकर ने। तो इनकी बुक्स आपको सारी याद रखनी पड़ेगी क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाते हैं। तो न्यू सोसाइटी 1950 में इन्होंने लिखी, प्रैक्टिस ऑफ मैनेजमेंट 1954 के अंदर इन्होंने लिखी, मैनेजिंग फॉर रिजल्ट 1964 में, द इफेक्टिव एग्जीक्यूटिव ये इन्होंने लिखी है आ, 1962 के आसपास। और उसके बाद इनकी बुक आती है द एज ऑफ डिसकंटिन्यूटी, ये लिखी है उन्नीस सौ उनहत्तर में। Management challenges for twenty first century ये भी पी एफ ड्रकर की बुक है। और उसके बाद देखिए पीटर एफ ड्रकर नौकरशाही के बिल्कुल विरुद्ध थे, क्योंकि उन्होंने कहा कि नौकरशाही में क्रिएटिविटी यानी रचनात्मकता के लिए कोई स्था-, स्थान नहीं होता, इसलिए इन्होंने एमबीओ का स्था-, सिद्धांत दिया, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, क्योंकि इसके अंदर क्रिएटिविटी को ही स्थान दिया जाता है और ब्यूरोक्रेसी का इसी आधार पर इन्होंने आलोचना की थी। तो कई बार पूछा जाता है कि, अ, ब्यूरोक्रे-, अ, ब्यूरोक्रेसी के इनमें से कौन-कौन से आलोचक हैं या कौन-कौन से नहीं हैं, तो उनकी लिस्ट आपको बनानी पड़ेगी। पीटर एफ ड्रकर रचनात्मक प्रबंध के समर्थक थे। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए उन्होंने एमबीओ यानी उद्देश्यों द्वारा प्रबंध, अ, सिद्धांत स्थापित किया था। पीटर एफ ड्रकर का जो संबंध है वो प्रशासन के इंपीरिकल स्कूल यानी अनुभवजन्य स्कूल से है, जो मानता है मानव बुद्धि तथा रचनात्मकता का, अ, बहुत ज़्यादा योगदान रहता है प्रशासन के अंदर। प्रबंध में सिस्टम अप्रोच को बर्नार्ड ने सबसे पहले लागू किया था। तो सिस्टम अप्रोच, सिस्टम अप्रोच अगर आप इसको सबसे पहले देखोगे तो ये कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में लागू किया गया डेविड ईस्टन के द्वारा, ठीक है, डेविड ईस्टन के द्वारा। उसके बाद अगर हम इसको देखें इंटरनेशनल, पॉलिटिक्स में, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में इस सिस्टम अप्रोच को लागू किया था मोर्टन कापलान ने। और पब्लिक एड में अगर हम इसको देखें तो पब्लिक एड में सबसे पहले लागू किया था चेस्टर बर्नार्ड ने।
प्रबंध में सिस्टम अप्रोच तो पहले ही आपको बता चुका हूँ, सबसे पहले लागू किया था चेस्टर बर्नार्ड ने, उसके बाद जुड़े हैं कि कीथ बोल्डिंग, उसके बाद जोहानसन, फिर रोसन, फिर जम्बिंग। तो ये जो चिंतक है वो सिस्टम अप्रोच के समर्थक है प्रशासन के अंदर। प्रबंध के क्वांटिटेटिव अप्रोच के समर्थक, तो क्वांटिटेटिव अप्रोच में आपको पिछले कल बता चुका हूँ, क्वांटिटेटिव अप्रोच वो अप्रोच होती है जो प्रशासन के निर्णय को नमेरिकल फॉर्म में दर्शाते हैं, ठीक है। इसके समर्थक है लेजर, गिलब्रेथ, ग्रांट और न्यूमैन। प्रबंध में प्रासंगिक या पारिस्थितिक धारणा जिसे कहा जाता है कॉन्टिजेंसी अप्रोच, इसे लागू किया था तार्श और लॉरेंस ने। तो ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका था, इन्होंने इसे लागू किया है 1970s के अंदर। तो ये एक मॉडर्न अप्रोच है। कंटीजेंसी अप्रोच के समर्थक प्रबंध के यूनिवर्सल धारणा को स्वीकार नहीं करते। तो ये जो तार्श और लॉरेंस है, ये जो यूनिवर्सल धारणा बनाई थी कि जो प्रबंध के नियम बनाए जाएँगे वो पूरी दुनिया पे लागू होंगे, तो इन्होंने बोला कि ऐसा पॉसिबल नहीं है और उनके अनुसार मैनेजर विभिन्न परिस्थितियों में कैसे निर्णय लेता है उसी के सिद्धांत खोज करने का इन्होंने लक्ष्य बनाया था कि अमेरिका की जो स्थिति है वो बिल्कुल डिफरेंट है, वहाँ के जो प्रशासन है वो बिल्कुल डिफरेंट है, इसलिए वहाँ के लोग किस प्रकार से डिसीजन लेते हैं वही हमने ढूंढना है। प्रशासन का प्रबंधकीय स्कूल, प्रबंधकीय स्कूल है जो मैनेजमेंट के साथ ही जुड़े हैं, जिन्होंने मैनेजर लेवल पे काम किया है कि मैनेजर के क्या काम होने चाहिए, मैनेजर की क्या-क्या विशेषताएँ होनी चाहिए। तो इसके समर्थक है Henri Fayol, Mooney and Riley, Lindell, Urwick और कुंटज। तो ये है मैनेजर, मैनेजरियल, मैनेजमेंट के मैनेज, मैनेजरियल समर्थक कि मैनेजर के कामों से रिलेटेड। प्रशासन के अनुभवजन्य स्कूल के समर्थक, इंपीरिकल स्कूल के समर्थक है पीएफ ड्रकर, अर्नेस्ट डेल और अमेरिकन मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट। जो अमेरिकन मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, यहाँ पे जितने भी चिंतक हुए हैं प्रशासन के, सभी रिलेटेड माने जाते हैं इंपीरिकल स्कूल से। तो इसको आपने कॉपी पे लिख लेना है और इनको याद करना है कि कौन सा चिंतक क्लासिकल अप्रोच के साथ जुड़ा है, कौन सा इंपीरिकल के साथ, कौन सा कंटिजेंसी के साथ जुड़ा है, ठीक है।
प्रशासन में डिसीजन मेकिंग थ्योरी के प्रतिपादक है। प्रशासन में डिसीजन मेकिंग अप्रोच दी है हर्बर्ट साइमन ने। प्रशासन में नियोजन के छः पी, प्लानिंग के सिक्स पी माने जाते हैं। जब आप थ्योरी पढ़ते हैं प्लानिंग की तो उसमें सिक्स पी का वर्णन होता है। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि सिक्स पी के अंदर क्या शामिल नहीं किया जाता है, तो इसके अंदर छः पी है। पहला है पर्पज। जब भी कोई प्लानिंग की जाती है तो उस प्लानिंग का एक स्पेसिफिक पर्पज होता है, उसकी एक फिलॉसफी होती है, उसमें कुछ प्रोमिसेस होती है जिनको पूरा करना होता है। उसके बाद पॉलिसीज़ प्लानिंग के लिए बनाई जाती है, फिर प्लान्स बनाए जाते हैं और उसमें प्रायोरिटीज़ देखी जाती है कि इस प्लानिंग की प्रायोरिटीज़ क्या होगी, प्राथमिकताएँ क्या होगी। संगठन के अंदर योजना जब पूरे उद्योग के लिए बनाई जाती है तो कॉरपोरेट प्लानिंग कहलाती है। What is corporate planning? Corporate planning वो प्लानिंग होती है जब पूरे के पूरे संगठन के लिए प्लानिंग बनाई जाती है। जैसे ये आपका एक पूरी की पूरी बड़ा उद्योग है, पूरी फैक्ट्री है, इसके अंदर 20 विभाग है। जैसे पहला विभाग आपका प्रोडक्शन विभाग है, उसमें सिलाई विभाग है, बुनाई विभाग है, उसमें फिर आपका मार्केटिंग विभाग है, अलग-अलग विभाग है। जब इन पूरे के पूरे विभागों को ध्यान में रखकर योजना बनाई जाती है वो कहलाती है कॉरपोरेट प्लानिंग। अब इसको अगर हम ब्रॉड लेवल पे देखें तो अगर आ, आप देखो एमएसएमई से related, M S M E, M S M E से रिलेटेड अगर कोई प्लानिंग बनाई जाती है या कपड़ा उद्योग से रिलेटेड एक प्लानिंग बनाई जाती है तो कपड़ा उद्योग में बहुत टाइप के कपड़े, बहुत टाइप का फैब्रिक होता है वहाँ पे, वहाँ पे नाइलॉन होता है, पॉलिस्टर होता है, खादी होता है। जब ये कपड़ा विभाग के लिए आप योजना बना रहे हो तो उसे कहा जाएगा कॉरपोरेट प्लानिंग। मौजूदा साधनों के से लक्ष्य प्राप्ति के लिए बनाई गई योजना कहती है, कहलाती है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। मौजूदा साधन आपके पास है, आपके पास 500 रुपीज़ है, 500 रुपीज़ को आपने खर्च करना है और एक अच्छा आपने प्रोडक्ट बनाना है 500 में, आपके पास सिर्फ इतने ही साधन हैं, तो वो कहलाती है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। छोटे समय के लिए बनाई गई योजना, छोटे समय के लिए यानी एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, पाँच दिन के लिए, सात दिन के लिए बनाई गई योजना कहलाती है ऑपरेशनल प्लानिंग। तो ये डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि what is operational planning. तो ऑपरेशनल प्लानिंग वो प्लानिंग होती है जो छोटे टर्म के लिए बनाई जाती है।
दीर्घकालीन बजट, तो बजट और प्लानिंग दोनों अलग हैं, लेकिन दीर्घकालीन बजट क्या होता है? दीर्घकालीन बजट वो बजट होता है जो पाँच से दस, दस वर्षों के लिए बनाया जाता है। पंचवर्षीय योजना या दस वर्षीय योजना के लिए जो बजट तैयार किया जाता है उसे कहा जाता है दीर्घकालीन यानी लॉन्ग टर्म बजट। ठीक है, और अल्पकालीन बजट, शॉर्ट टर्म बजट बनता है एक से दो सालों के लिए, जो हमारा बनता है आ, आ, आप देखते हैं एनुअल हमारा जो बजट संसद के अंदर लाया जाता है वो है शॉर्ट टर्म बजट का एक उदाहरण। चालू बजट महीनों या सप्ताहों के लिए ये बनाया जाता है, करंट बजट भी इसे कहा जाता है। तो ये क्या है, महीनों या सप्ताहों के लिए बनाया जाता है। नेक्स्ट होता है कार्यात्मक बजट। कार्यात्मक बजट को कहा जाता है फंक्शनल बजट। यह बजट संगठन में बिक्री और उत्पादकता के लिए ज़रूरत पड़ने पर समय समय पर प्रदान किया जाता है। तो कार्यात्मक बजट क्या है कि किसी संगठन में क्या है, फॉर एग्जांपल एक करोड़ रुपए इशू किए गए थे, वन करोड़ इशू किए गए थे, लेकिन वहाँ पे क्या है, उत्पादन में बहुत तीव्र गति से उत्पादन होता है, वहाँ पे बिक्री भी तीव्र गति से होती है, तो उसको क्या है, ज़रूरत पड़ रही है फिफ्टी लैक्स की, तो वहाँ पे एकदम से फिफ्टी लैक्स उसको क्या है दिए जाएंगे और उसका बजट तैयार किया जाएगा time to time. Master budget, master budget कहलाता है फंक्शनल बजट का योग। ठीक है, मास्टर बजट कार्यात्मक बजट का योग कहलाता है। अब देखिए टाइम टाइम पे हमें ज़रूरत पड़ रही है बजट की, तो हम क्या करेंगे, इस महीने हमने दिया दो लाख, अगले महीने दिया हमने तीन लाख, अगले महीने दिया हमने चार लाख, उसका जो योग कहलाएगा बाद में जो टोटल उसका कहलाएगा, जैसे ये पचास लाख बना, तो उसे कहते हैं मास्टर बजट। हर संगठन की नीतियाँ हर संगठन की नीतियाँ संगठन के उद्देश्यों को निर्धारित करने के बाद बनाई जाती है। तो कई बार क्रम में लगाने के लिए भी ये आता है कि नीतियाँ पहले बनती है या उद्देश्य पहले डिसाइड किए जाते हैं। तो पहले किसी भी संगठन के ऑब्जेक्टिव डिसाइड किए जाते हैं, उसके बाद ही नीतियाँ बनाई जाती है। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी उस स्ट्रेटजी को कहा जाता है, उस रणनीति को कहा जाता है जब उद्योग अपनी वर्तमान स्थिति से लाभ अर्जित कर रहा हो और स्थिति में परिवर्तन नहीं करना चाहता है। Programmed and non programmed decision, programmed and non programmed decision की बात की है हर्बर्ट साइमन ने। हर्बर्ट साइमन ने यह सिद्धांत दिया है। प्रोग्राम्ड जो डिसीजन होते हैं वो रोजाना की गतिविधियों के लिए लिए जाते हैं और नॉन प्रोग्राम्ड भी रोजाना की गतिविधियों के लिए लिए जाते हैं। ठीक है, स्ट्रेटेजिक तथा टैक्टिकल डिसीजन, जो आपके निर्णय हैं या तो स्ट्रेटेजिकल हो सकते हैं या फिर आपके टैक्टिकल हो सकते हैं, ठीक है। और इस प्रकार के डिसीजन गंभीर परिस्थितियों के अनुसार अपने घाटे को कम करने के लिए लिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अभी कोरोना आ गया है, कोरोना की वजह से क्या है, बहुत से उद्योग बंद हो गए हैं। मेनली जो आपके खाने के उद्योग है, खाने से रिलेटेड उद्योग है, क्योंकि खाने की चीज़ें ज़्यादा टाइम तक आप स्टोर नहीं रख सकते हैं, बाहर आपका लॉकडाउन लगा है, किसी प्रकार की आवाजाही नहीं है, तो वहाँ पे क्या है, स्ट्रेच स्ट्रेटेजिक या टैक्टिकल डिसीजन लेने की ज़रूरत है, क्योंकि परिस्थितियाँ गंभीर है, आपको टोटल लॉस भी हो सकता है, तो उस लॉस को कम करने के लिए आप टैक्टिकल या स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेंगे कि हम क्या करेंगे, हम 50% डिस्काउंट पे अपना सामान बेच देंगे, खाने की चीज़ें बेच देंगे क्योंकि लोगों को ज़रूरत भी है, या फिर 50 नहीं तो 90% पे भी हम बेच सकते हैं, क्योंकि 10% का तो कम से कम लाभ हो रहा है। 100% से बचने के लिए इस तरीके के डिसीजन लिए जाते हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग डिसीजन, जहां समस्या तथा निष्कर्ष का सीधा संबंध हो वहां पे लिए जाते हैं linear programming decision. For example, उत्पादन के लिए कच्चे माल की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, आपका क्या है, कच्चा माल ख़त्म हो गया है, तो आप, आप क्या करते हो, उत्पादन के लिए कच्चा माल जल्दी से ले आओगे ताकि उत्पादन आपका दोबारा से शुरू हो पाए, क्योंकि कच्चे माल का लीनियर संबंध है उत्पादन के साथ। निर्णय की ह्यूरिस्टिक टेक्निक, जो आप डिसीजन लेते हैं उसकी ह्यूरिस्टिक टेक्निक, इसके तहत समस्या को छोटे-छोटे भागों में बांट दिया जाता है और फिर हर भाग के ऊपर मंथन किया जाता है, चिंतन किया जाता है, उसके ऊपर अनुभव के आधारित पर ये मारो या चूको पर आधारित है, ठीक है। तो ह्यूरिस्टिक मेथड में क्या है, पहले क्या है, समस्या को छोटे-छोटे भागों में बांट दिया जाएगा कि लॉकडाउन लग गया है, लॉकडाउन में क्या है, आ, समस्याएं क्या है, पहले तो उसको डिसाइड किया जाएगा कि आपके वाहन नहीं चलेंगे, बाहर कर्फ्यू लगा होगा, आप नागरिक बाहर नहीं निकल सकते हैं। तो पहले क्या समस्या को छोटे-छोटे भागों में बांट दिया गया है, फिर उसके ऊपर मंथन किया जाएगा, उसके ऊपर क्या है, आ, आप बोल सकते हैं उसके ऊपर प्रॉब्लम के ऊपर सोचा जाएगा, चिंतन किया जाएगा और चिंतन करने के बाद उसको लागू किया जाएगा। और लेकिन ये क्या है, मारो या चूको पर आधारित है। तो मारो या चूको जो सिद्धांत है ये क्लासिकल एक सिद्धांत है, क्लासिकल थ्योरिस्ट ने ये दिया था कि या तो आपको इससे लाभ होगा अगर आपने सही डिसीजन लिए, अगर आपने गलत डिसीजन इस टाइम पे ले लिए तो चूको, चूको का मतलब है आपको टोटल लॉस यहाँ पे हो सकता है।
बाउंडेड रैशनैलिटी का सिद्धांत हर्बर्ट साइमन ने प्रस्तुत किया और इन्होंने कहा कि निर्णय लेने के लिए कोई भी व्यक्ति पूरी तरह स्वतंत्र नहीं होता, क्योंकि उसके पास सारे विकल्प उपलब्ध नहीं होते हैं। निर्णय का ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड, डिसीजन का ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड, इसके अंदर क्या किया जाता है, एक ही समस्या को बार-बार लोगों के सामने पेश किया जाता है और जैसे विज्ञापन पेश किए जाते हैं, इससे हर कोई सोचने के लिए मजबूर हो जाता है और अपने डिसीजन लेने में वो सक्षम हो जाता है। ठीक है, निर्णय लेने की डेल्फी टेक्निक, ये डेल्फी ने प्रतिपादित की थी, तो डेल्फी के नाम पर ही इसको डेल्फी टेक्निक कहा जाता है। इसमें क्या किया जाता है, एक अनुभवी दस्ते से अलग-अलग निर्णय लेने के लिए कहा जाता है और सभी के द्वारा लिए गए निर्णय निष्कर्षों को अंत में लागू किया जाता है। तो डेल्फी तकनीक तकनीक में क्या होगा, एक ये एक्सपर्ट की एक टीम होगी, ये दूसरी टीम होगी एक्सपर्ट्स की, और ये तीसरी टीम। ये डिपेंड करता है आपका जितना बड़ा डिसीजन होगा। तो इस टीम को बोला जाएगा, टीम ए को, कि आप इस प्रॉब्लम के ऊपर अपने निर्णय दीजिए कि किस प्रकार से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। बी को भी बोला जाएगा और सी को भी बोला जाएगा। उसमें कुछ सामान्य बातें होंगी, जैसे ये बोलेगा आपको इस प्लान को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, आपको प्लान ए को इम्प्लीमेंट करना पड़ा, पड़ेगा, दो को आपको छोड़ना पड़ेगा। यहाँ पे ये बोलेगा प्लान ए को आपको इम्प्लीमेंट कीजिए, आप प्लान दो को छोड़ दीजिए। तीसरा बोला, बोलेगा प्लान दो को आप एक्टिवेट कीजिए और प्लान एक को आप छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे जो ज़्यादा यहाँ पे लोगों की राय होगी उसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, इसे कहा जाता है डेल्फी टेक्निक। नेक्स्ट है नॉमिनल ग्रुप टेक्निक। इस निर्णय, इसमें निर्णय लेने वाले सारे सदस्यों को लिखकर उत्तर देने के बाद निर्णय को संख्यात्मक रूप दिया जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा व्यक्ति सहमत होते हैं उसे लागू किया जाता है। तो नॉमिनल ग्रुप टेक्निक में क्या है, एक ग्रुप बनाया जाता है लोगों का, एक ग्रुप, और ग्रुप के अंदर जितने भी व्यक्ति रखे होंगे सबको बोला जाएगा आप क्या करो, लिखकर अपने निर्णय बताओ न्यूमेरिकल फॉर्म में। ठीक है, निर्णय लागू किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, दूसरा क्वेश्चन होगा, तीसरा, इस तरीके से 10 क्वेश्चन उसके अंदर 20 क्वेश्चन जिस प्रकार की समस्या होगी, और फिर वो उसको न्यूमेरिकल फॉर्म में बोलेंगे। जैसे 5 लोगों ने बोला यस, 4 लोगों ने बोला नो, और एक आदमी है कंफ्यूज। तो 5 लोगों ने जब यस बोला है that's mean इसको लागू करना पड़ेगा, क्योंकि अधिकतर लोगों ने बोला है कि यस लागू किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि चार से पाँच बार रिपीट हो चुका है। ये है स्टेजेस ऑफ प्लानिंग। प्लानिंग के चरण कौन-कौन से हैं उसको क्रम में लगाइए, सीक्वेंस में इसको लगाने के लिए ये आता है। तो सबसे पहले क्या होता है, पर्पज और प्लानिंग, पर्पज ऑफ प्लानिंग और मिशन। सबसे पहले किसी भी प्लानिंग का आपके पास कोई पर्पज होता है, आपके पास कोई मिशन होता है। उसके बाद आप ऑब्जेक्टिव निर्धारित करते हैं। ऑब्जेक्टिव निर्धारित करने के बाद आप बनाते हैं पॉलिसीज, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि पहले आप अपने ऑब्जेक्टिव डिसाइड करोगे, उसके बाद पॉलिसीज बनाओगे, उसके बाद आप बनाओगे रणनीतियाँ उन पॉलिसीज को लागू करने के लिए, फिर बनाओगे रूल्स कि कोई भी लोग इन रूल्स को नहीं तोड़ेगा, फिर बनाओगे आप एक प्रॉपर प्रोसीजर कि इस प्रोसीजर के तहत ये रूल्स लागू किए जाएंगे, और उसके बाद बनते हैं प्रोग्राम। प्रोग्राम बनने के बाद ही आप बजट इशू करते हो। ठीक है, तो ये है स्टेजेस। उसके बाद आता है प्रोसेस ऑफ प्लानिंग, कि प्लानिंग की प्रोसेस क्या है, किस प्रकार से आप प्लान करते हो किसी चीज़ को। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है। सबसे पहला है एनालिसिस ऑफ प्रॉब्लम। जब भी आप प्लान बनाते हो तो सबसे पहले आप प्रॉब्लम का एनालिसिस करते हो कि प्रॉब्लम क्या है, उसको प्रॉब्लम को आप क्या करते हो, डिफाइन करते हो। प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन, आपने रिसर्च भी पढ़ा होगा, तो सबसे पहले क्या होता है, प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन होता है। फिर आप देखते हो ऑल्टरनेटिव, कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के क्या-क्या ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं, क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। उसके बाद आप देखते हैं इवोल्यूशन ऑफ ऑल्टरनेटिव को, जो आपने ऑल्टरनेटिव डिसाइड किए हैं कि इस मेथड के द्वारा भी हो सकता है, इस मेथड के द्वारा भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, इस मेथड के द्वारा भी सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद आप देखते हैं इसका इवोल्यूशन, इवेल्युएट उनको करते हैं कि इनमें से कौन सा बेटर है, ये, ये या ये। उसके बाद आप करते हो एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस का मतलब होता है पूर्व के एक्सपीरियंस, यानी लिटरेचर रिव्यू जो आप करते हो कि पहले लोगों के क्या एक्सपीरियंस रहे थे जिन्होंने इस प्रकार की पॉलिसी लागू की थी। उसके बाद करते हो आप एक्सपेरिमेंट, उसको लागू कर देते हो और आप एक्सपेरिमेंट के बाद अप्लाई डिसीजन यानी उसको लागू कर देते हो। तो एमबीओ आपने देखा, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। दूसरा सिद्धांत इसके पैरेलल में आया था, वो आया था मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। एक्सेप्शन मतलब है कि बहुत ही रेयर केसेस में एक्सेप्शन, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें आपको मैनेजमेंट करना होता है। इसके अनुसार प्रबंधकों को छोटे-छोटे कार्यों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, निर्णय निचले लेवल पर लेने के लिए ही प्रेरित किया जाना चाहिए और अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तभी प्रबंधक को विवाद को सुलझाना चाहिए। यानी मैनेजर को ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। कुछ एक्सेप्टेड मतलब एक्सेप्शन ऐसी होती है जहाँ पे मैनेजर को इंटरफेयर करना चाहिए।
जर्मी बेंथम ने सर्वप्रथम 1780 में इंटरनेशनल लॉ शब्द का प्रयोग किया है। 1780 में सबसे पहले जर्मी बेंथम ने इंटरनेशनल लॉ शब्द का प्रयोग किया है। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक आपकी आती है international law a treatise, Oppenheimer की ये बुक है। एडमंड हर्सल, एडमंड हर्सल को फादर ऑफ फिनोमिनोलॉजी कहा जाता है। Father of phenomenology Edmund Husserl. Phenomenal जो फिनोमिनोलॉजी है इसे घटनाक्रम कहा जाता है। घटनाक्रम फिनोमिनोलॉजी का मतलब हुआ एक प्रकार की टेक्निक होती है रिसर्च की। फिनोमिनोलॉजी में क्या है, आप घटनाक्रम को देखते हैं कि किस प्रकार से कोई एक घटना घटी, लाइक एक आतंकवादी घटना घटती है तो उसमें क्या है, फिनोमिनोलॉजी मेथड आप यूज करते हैं। आतंकवादी कहाँ से एंटर देश के अंदर हुए, क्या-क्या उनके पास संसाधन थे, कैसे उन्होंने हमला बोला, हमला बोलने के बाद उन्होंने क्या-क्या प्लानिंग की, तो ये फिनोमिनोलॉजी के तहत आता है। उसके बाद father of new hermeneutics, new hermeneutics के फादर माने जाते हैं फ्रेडरिक शेलमाइचर, शेल्चाइमर, ठीक है। न्यू हर्मेन्यूटिक्स, पहले हर्मेन्यूटिक्स को आप समझ लीजिए कि हर्मेन्यूटिक्स क्या होते हैं। तो हर्मेन्यूटिक्स होता है किसी चीज़ को व्याख्या करने का विज्ञान, किसी चीज़ की व्याख्या करने का विज्ञान, लाइक बाइबल, ये बाइबल से ही शुरू हुआ है। बेसिकली जो हर्मेन्यूटिक्स का सिद्धांत है बाइबल के इंटरप्रिटेशन से ही ये शुरू हुआ। तो बाइबल क्या है, पहले कहा जाता था कि बाइबल को केवल प्रीस्ट ही पढ़, पढ़, पोप ही पढ़ सकते हैं, ठीक है, बाकी कोई भी इंसान इसको नहीं पढ़ सकते हैं। और पोप जो बाइबल पढ़ते हैं उसी के द्वारा लोगों को मोक्ष प्राप्ति होती है। तो मार्टिन लूथर हुए पंद्रहवीं शताब्दी में, मार्टिन लूथर माने जाते हैं प्रोटेस्टेंट धर्म के संस्थापक, प्रोटेस्टेंट। तो आपने भी देखा होगा ईसाई धर्म के अंदर दो प्रकार की श्रेणियां पाई जाती है। पहली श्रेणी पाई जाती है कैथोलिक धर्म। कैथोलिक धर्म मानते हैं कि जो पोप होते हैं, जो फादर होते हैं, वही पढ़ सकते हैं बाइबल को और उन्हीं के द्वारा मुक्ति मिल सकती है इंसान को। लेकिन जब मार्टिन लूथर आते हैं, मार्टिन लूथर ने बोला कि ये क्या बकवास है, कोई भी इंसान, कोई भी इंसान इतना सक्षम है, इतना बुद्धिजीवी है कि वो अगर बाइबल को पढ़े तो वो उसको समझ सकता है, उसकी इंटरप्रिटेशन वो कर सकता है। तो उन्होंने प्रोटेस्टेंट धर्म दिया और प्रोटेस्टेंट धर्म के द्वारा ही, प्रोटेस्टेंट धर्म के द्वारा ही हर्मेन्यूटिक्स का यूज किया गया। तो हर्मेन्यूटिक्स होता है कि आप इंटरप्रिटेशन चीज़ों की कैसे करते हैं।
Democracy and development in India from socialism to pro business Atul Kohli की बुक है। पिछली वीडियो में इसको मैं बता चुका हूं आपके सामने। State against democracy in search of human governance, ये रजनी कोठारी की बुक है और 1988 में इन्होंने लिखी है। तो रजनी कोठारी भारत के एक बहुत बड़े पॉलिटिकल फिलोसोफर माने जाते हैं और रजनी कोठारी को श्रेय जाता है सी एस डी एस के निर्माण का। सी एस डी एस नामक संस्था है जो कि आपने देखा होगा इलेक्शन इंडिया के अंदर जितने भी होते हैं, वो स्टेट लेवल के इलेक्शन हो, वो राज्यसभा के इलेक्शन हो, लोकसभा के इलेक्शन हो, उसके लिए सर्वे करवाता है सी एस डी एस। ठीक है, इसका मतलब है comparative society for developing studies. State is a people organised for law within a defined territory, ये वुड्रो विल्सन की कोटेशन है। और लुई चौदहवां जो था वो इतना बड़ा तानाशाह था कि वो खुद को कहता था मैं ही राज्य हूँ, I am the state, Louis चौदहवां। इसके खिलाफ काफ़ी आंदोलन भी हुए इंग्लैंड के अंदर। राज्य प्रभुसत्ता उतनी ही स्थायी है जितना राज्य प्रभुसत्ता के बिना राज्य नहीं, जॉन ऑस्टिन ने इस प्रकार से डिफाइन किया इंपॉर्टेंस ऑफ सॉवरेनिटी को। प्रभुसत्ता राज्य की सर्वोच्च इच्छा होती है, ऐसा कहना है विलोवी का। ऑस्टिन के अनुसार प्रभुसत्ता किसी निश्चित मानव या समूह श्रेणी में निवास करती है, लोग इसका स्वाभाविक रूप से पालन करते हैं एवं मान्यता देते हैं, इसलिए प्रभुसत्ता कानूनी है। तो लीगल थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी दी है ऑस्टिन ने, जॉन ऑस्टिन ने। लीगलिटी के ऊपर ही ज़्यादा काम इन्होंने किया है। तो क्वेश्चन किस प्रकार से यहाँ पे आ सकता है कि ऑस्टिन ने किस प्रकार की प्रभुसत्ता की बात की है, वैधानिक, संवैधानिक, कानूनी। ठीक है, तो कानूनी यानी लीगल प्रभुसत्ता की इन्होंने बात की है। प्रभुसत्ता विषय का प्रथम प्रयोग बौद्धिन ने किया, इसलिए इन्हें प्रभुसत्ता का जनक कहा जाता है। तो फर्स्ट टाइम जीन बौद्धिन ने यूज किया है प्रभुसत्ता का सिद्धांत। उसके बाद आए हैं जॉन ऑस्टिन। कानूनी प्रभुसत्ता के पीछे राजनीतिक प्रभु होता है, ये कहना है डाइसी का। तो ये अभी लेटेस्ट एक एग्जाम के अंदर क्वेश्चन इस तरीके से आया था कि आ, कानूनी प्रभुसत्ता किसके द्वारा शक्ति प्राप्त करता है, तो कानूनी प्रभुसत्ता के पीछे होता है राजनीतिक प्रभु।
प्रथम राजा एक भाग्यशाली योद्धा था, ऐसा कहना है वोल्टेयर का। The first king was a lucky warrior. राज्य परिवार का विस्तृत रूप है, अरस्तु की तरह सर हेनरी मैन ने भी इसे स्वीकारा है। यानी राज्य का विस्तृत रूप, आ, आ, राज्य परिवार का विस्तृत रूप है। यहाँ पे परिवार के ऊपर इंफेसिस किया गया है, ठीक है। नीचे आप देखोगे राज्य व्यक्ति का विस्तृत रूप है, तो ये बिल्कुल डिफरेंट है। अरस्तु क्या कहते हैं? अरस्तु कहते हैं परिवार से बनता है राज्य, परिवारों का विस्तृत रूप होता है राज्य। लेकिन प्लेटो कहते हैं कि व्यक्तियों का, व्यक्तियों का विस्तृत रूप होता है state is man writ large. आप कह सकते हैं state is man's writ large. तो रिट लार्ज का जो कॉन्सेप्ट दिया है वो दिया है प्लेटो ने, और परिवार का विस्तृत रूप की बात की है एरिस्टोटल ने। तो यहाँ ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है और कई बार मिस्टेक करते हैं यहाँ पे स्टूडेंट। तो परिवारों का विस्तृत रूप अरस्तु और व्यक्ति का विस्तृत रूप प्लेटो, और सर हेनरी मैन ने भी यही बात की अरस्तु की तरह कि परिवारों का विस्तृत रूप होता है राज्य। प्रत्येक से योग्यतानुसार कार्य और आवश्यकतानुसार उन्हें वेतन दिया जाएगा, ये कॉन्सेप्ट है कार्ल मार्क्स का। यानी जितनी उनकी योग्यता है, अगर उनकी योग्यता है दिन में दस ईंटें उठाने की, तो उन, वो क्या है, दस ईंटें ही उठाएँगे, और उनको आवश्यकता है दस रोटियों की, तो दस रोटियां उनको दी जाएगी। लेकिन इसके साथ ही लेनिन क्या बोलते हैं, योग्यता अनुसार कार्य, लाइक अगर वो दस ईंटें उठाते हैं, दस ईंटें उठाने की वो क्षमता रखते हैं, तो उन्हें दस ईंटें ही उठाए, उठाने को दी जाएगी और कामानुसार वेतन। अगर दस ईंटें उठाने के आपको पाँच ही रोटियां मिलती है तो आपको पाँच ही रोटियां दी जाएगी, आपको कार्ल मार्क्स की तरह दस रोटियां नहीं दी जाएगी, ठीक है। हिंसात्मक परिवर्तनों में हिंसात्मक प्रतिक्रियाओं को बढ़ावा मिलता है, ये बात की थी ई एम जोड़ ने। हीगल एक आदर्शवादी चिंतक है जिसे फांसीवाद का अग्रदूत माना जाता है। फांसीवाद का अग्रदूत इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने आ, जर्मनी के अंदर जर्मनी के अंदर ऐसे तानाशाह राजा की वकालत की थी जिसे भगवान का अवतार पृथ्वी के ऊपर माना जाता था, और राजा के खिलाफ ना तो कोई विद्रोह कर सकता था, ना ही उसके खिलाफ कोई कुछ बोल सकता था। तो इसलिए इसे फांसीवाद का अग्रदूत कहा जाता है, और इसी से प्रेरणा लेकर मुसोलिनी या फिर आप कह सकते हैं हिटलर ने अपनी तानाशाही को सही साबित किया था।
कार्ल मार्क्स उदारवादी अधिकार सिद्धांत के विरुद्ध था। अब उद, आ, क्योंकि उदारवाद ने स्वतंत्र प्रतियोगिता को बढ़ावा दिया और आगे चलकर उसने पूंजीवाद का रूप ले लिया। तो उदारवादी अधिकार सिद्धांत क्या कहते थे? वो कहते थे मनुष्य को स्वतंत्र छोड़ दो, स्वतंत्र प्रतियोगिता होनी चाहिए और जहाँ पे स्वतंत्र प्रतियोगिता होगी वहाँ पे जो पूंजीपति है वो और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा, सारी पूंजी उसके पास चली जाएगी और वो मजदूरों का शोषण भी करेगा। इसलिए कार्ल मार्क्स इसके खिलाफ थे। राज्य इसके द्वारा लागू किए गए अधिकारों से जाना जाता है। लास्की की फेमस कोटेशन है, अधिकार वह मांग है जिसे समाज स्वीकारता है, राज्य लागू करता है। बोसांके की कोटेशन है। विशेष कार्यों को करने में स्वतंत्रता की उचित मांग अधिकार है, ये कहना है वाइल्ड का। उसके बाद न्याय का अर्थ प्रत्येक व्यक्ति को हक प्रदान करना है, ये कहना है सालमंड का। साम्यवाद का सारांश निजी संपत्ति की समाप्ति है कार्ल मार्क्स के अनुसार। जहां पे प्राइवेट प्रॉपर्टी खत्म हो जाए समझ लो साम्यवाद आ गया। मनुष्य के व्यक्तिगत गुणों को छोड़कर समस्त मौलिक व भौतिक वस्तुएं जो स्थानांतरित हो सकती है संपत्ति कहलाती है। ये टी एच मार्शल का प्रॉपर्टी का सिद्धांत है। Marshall, T H Marshall, I think ये नहीं है, ये जॉन मार्शल है, ठीक है। आ, मार्शल का प्रॉपर्टी का सिद्धांत। वे लोग जिनकी संपत्ति दूसरों के पारिश्रमिक का परिणाम है वह समाज पर परजीवी है, ऐसा कहना है प्रॉपर्टी के बारे में लास्की का। यानी जो लोग दूसरों की परिश्रम से संपत्ति को अर्जित करते हैं वो परजीवी है। तो परजीवी के बारे में कार्ल मार्क्स ने पहले लिखा था कि जो पूंजीपति होते हैं वो परजीवी होते हैं क्योंकि मजदूरों के खून पर वो पलते हैं, खून चूसकर वो पलते हैं। उसके बाद इसी तरीके की बात की है लास्की ने। पैतृक संपत्ति केवल विधवा तथा बच्चों के पालन पोषण के लिए ही उचित है। तो प्राइवेट प्रॉपर्टी का बिल्कुल विरोध किया है लास्की ने और उन्होंने कहा है अगर कोई विकलांग है या फिर महिला है या फिर विधवा है, उन लोगों को ही क्या है प्राइवेट प्रॉपर्टी दी जानी चाहिए। स्वतंत्रता बंधनों का अभाव नहीं बल्कि अवसरों की उपस्थिति है, ये डेफिनेशन है बार्कर की। जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, जॉन लॉक की फेमस कोटेशन कई बार रिपीट हुई है।
कानून पालन ही स्वतंत्रता है, ऐसा मानना है रूसो का। कानून पालन मतलब सामान्य इच्छा के आप ऊपर नहीं जा सकते हैं, सामान्य इच्छा को मानना ही स्वतंत्रता है। अगर आप सामान्य इच्छा को नहीं मानते हैं तो आप अराजकता की स्थिति में जा सकते हैं। स्वतंत्रता व समानता विरोधी है तो समान स्वतंत्रता की लालसा ने समानता को निष्क्रिय बना दिया है, इस तरीके की कोटेशन दी थी लॉर्ड एक्टन ने। तो स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी है। तो इनका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, समानता का जो सिद्धांत दिया है, समानता का सिद्धांत दिया है कार्ल मार्क्स ने, ठीक है, कार्ल मार्क्स ने दिया है समानता का सिद्धांत। स्वतंत्रता का सिद्धांत दिया है पूंजीवादियों ने कि हर व्यक्ति को आजाद छोड़ दो, बेसिकली ये दिया था जॉन लॉक ने। तो लॉर्ड एक्टन बोलते हैं कि ये जो पूंजीवाद है और ये साम्यवाद है, दोनों एक दूसरे के विरोधी है। स्वतंत्रता समानता एक दूसरे के पूरक है, ये सबसे पहले बात की थी लास्की ने। जो कम्युनिज्म और आ, आ, आपका कैपिटलिज्म है, ये एक दूसरे के क्या है, पूरक है। उसी तरीके से इसका आ, इन दोनों के बीच समन्वय स्थापित करने की बात की थी जॉन रॉल्स ने। जॉन रॉल्स ने अपने न्याय सिद्धांत के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले बात की थी ये लास्की ने। स्वतंत्रता एवं समानता में कोई संबंध नहीं है, ये बात करते हैं डी टॉकविले की, एक दूसरे से कोई लेना देना साम्यवाद और पूंजीवाद का नहीं है। स्वतंत्रता करने योग्य कार्यों की सकारात्मक शक्ति है, ये बात की है टी एच ग्रीन ने। ये कोटेशन भी बहुत बार रिपीट हुई है बहुत से एग्जाम्स के अंदर। तो ये जो कन्फ्यूशियस का था, यहाँ पे I think ये रिपीट हुआ है। कन्फ्यूशियसवाद को चीन में एक धर्म की तरह माना जाता है, लेकिन ये धर्मनिरपेक्ष प्रवृत्ति का है। और चीन में साम्यवाद के बाद, जब साम्यवाद आया 1949, उसके बाद चीन में कन्फ्यूशियस की शिक्षाओं को पूरी तरीके से इस पे बैन लगा दिया गया था। कारण क्या था? कारण ये था कि माओ ने कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू किया गया था माओ के द्वारा, और माओ ने क्या किया था, माओ ने अपनी ही शिक्षाओं को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक आंदोलन चलाया था, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.